आप देख रहे हैं Aaj Tak की खास मुलाकात। मैं हूं राहुल कंवल और इस वक्त हमारे खास मेहमान हैं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष Keshav Prasad Maurya. और अगर India Today Axis My India का एग्जिट पोल का डेटा सही साबित होता है तो संभवतः उत्तर प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री की रेस में जो एक चेहरा सबसे आगे होगा वो है Keshav Prasad Maurya का। इस वक्त वो हमारे साथ Aaj Tak पर लाइव मौजूद है। मौर्य साहब, स्वागत है आपका Aaj Tak पर। अभी हम सुन रहे हैं समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता कह रहे हैं कि 11 के बाद जिन लोगों ने सपा को नुकसान पहुंचाया उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, उनके नाम पब्लिक किए जाएंगे। आपको लगता है कि नतीजा आने से पहले ही आपके विरोधियों ने घुटने टेक दिए हैं?
निश्चित तौर से कल श्री अखिलेश यादव जी का जो बयान था कि हम बुआ के साथ भी जा सकते हैं बीजेपी को रोकने के लिए, मैं पहले भी कह रहा था सपा बसपा कांग्रेस तीनों एक हैं, और कल तो अखिलेश जी को बुआ याद आई हैं, आगे उनको नानी भी याद आएंगी, ऐसा मैं कह सकता हूं। लेकिन कार्रवाई सपा जिनके खिलाफ करेगी वो करेगी, लेकिन सपा शासन में जो उत्तर प्रदेश की जनता पर अत्याचार हुआ है, जो उत्तर प्रदेश की जनता के साथ अन्याय हुआ, जो भ्रष्टाचार हुआ है, और करने वालों के खिलाफ भाजपा की सरकार आने के बाद उसकी जांच होगी, उस पर कार्रवाई होगी।
पर कहीं ऐसा तो नहीं कि चुनावी नतीजे आने से पहले ही बीजेपी के कार्यकर्ता, बीजेपी के नेता अति उत्साह में आ जाएं, क्योंकि इसी तरह की कुछ सूरत बिहार में भी हुई थी जहां पे साढ़े आठ नौ बजे कुछ ही पोस्टल बैलेट को देख के पटाखे भी चल गए, दिवाली भी मन गई, बाद में पता चला कि वो तो पूरी गड़बड़ ही हो गई। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि इस दफा उत्तर प्रदेश में भी सेलिब्रेशंस वक्त से पहले ही शुरू हो गई?
राहुल जी आप चिंता मत करिए, रा-, राहुल जी चिंता न करिए। मैं संगठन का कार्यकर्ता हूं, पिछले दस महीने से संगठन के लिए काम किया हूं और मेरे एक एक कार्यकर्ता ने काम किया है। मुझे अपने संगठन के बल पर भरोसा है। मुझे उत्तर प्रदेश के मतदाताओं से सीधे संवाद जो हमने किया, संपर्क किया है, जो मतदान हुआ उस मतदान के बल पर भरोसा है। प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी यूपी में आने जा रही है, हमारी सरकार बनने जा रही है।
ये बताइए मौर्य साहब कि अगर ये अनुमान सही साबित होता है और वाकई में बीजेपी को दो सौ इक्यावन से लेकर दो सौ उन्यासी के बीच में सीटें मिलती हैं, तो आपके हिसाब से मौर्य साहब इस बड़ी जीत के लिए सबसे बड़े फैक्टर्स क्या होंगे जिम्मेदार? कि अगर ऐसी जीत होती है तो आपके हिसाब से इतनी बड़ी जीत क्यों हो, क्यों हुई होगी?
देखिए, विश्व का सबसे शक्तिशाली नेतृत्व और भारत के प्रधानमंत्री के रूप में गरीबों के दिलों में वास करने वाले माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे पास हैं। उनके हर कार्य से गरीब आदमी जुड़ा है। गरीब आदमी इस समय भारतीय जनता पार्टी में ही अपना भविष्य देखता है, अपने जीवन की खुशहाली देखता है, अपने बच्चों की अच्छी पढ़ाई देखता है, कोई बीमार है तो उसके लिए दवाई देखता है। माननीय नरेंद्र मोदी जी जैसा नेतृत्व देश को भी भाग्य से मिला। इसलिए मैं कहा करता हूं कि विश्वास करो तुम मोदी पर, यह नवयुग का निर्माता है, ऐसा नेता इस धरती पर एक बार ही आता है। इसलिए मोदी जी पर जो विश्वास लोगों ने किया है, उस विश्वास की ताकत है भारतीय जनता पार्टी के पास। और माननीय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमान अमित शाह जी, जिनके कुशल नेतृत्व में और कुशल मार्गदर्शन में यूपी के अंदर भाजपा का एक एक कार्यकर्ता दिन रात परिश्रम किया है और उस परिश्रम के परिणाम स्वरूप कोई मुझे गलतफहमी नहीं है, मैं संगठन के बूते या कह सकता हूं कि जो आपने एग्जिट पोल दिखाने का काम किया है दो सौ इक्यावन से दो सौ उन्यासी के बीच का नंबर, यह निश्चित तौर से इससे भी हम आगे जाएंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। और यूपी में जो सरकार बनेगी वो भारतीय जनता पार्टी की बनेगी।
आप श्रेय अमित शाह जी को, नरेंद्र मोदी जी को दे रहे हैं, लेकिन हमारा एग्जिट पोल का डेटा दिखाता है कि अगर ऐसी जीत होती है जैसे कि एग्जिट पोल के आंकड़े दिखा रहे हैं, तो गैर यादव ओबीसी को लामबंद करने में आपके प्रोजेक्शन का भी हाथ रहा। जिस तरीके से एक मौर्य नेता को, कुशवाहा नेता को प्रेजेंट किया गया स्टेट यूनिट चीफ के तौर पे, उससे काफी बल मिला। ऐसी पिछड़ी जातियां जो कि अमूमन बीजेपी के साथ नहीं जुड़ती, पिछले चुनाव में सपा के साथ थी, उससे पहले बीएसपी के साथ थी, उन्हें लगा कि शायद बीजेपी में उनकी जो जरूरतें हैं, उनकी जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो पूरी हो सकती है। आप मानेंगे कि अगर ऐसी जीत होती है तो आपको स्टेट यूनिट चीफ बनाना वो एक मास्टर स्ट्रोक साबित हुआ?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी सर्व समाज की पार्टी है। 2014 में जो मतदाता माननीय नरेंद्र मोदी जी को भारत का प्रधानमंत्री बनाने के लिए भाजपा के साथ खड़ा हुआ था, वह भाजपा के साथ 2017 में भी खड़ा है और वह भाजपा के साथ 2019 में भी खड़ा रहेगा। मुझे जो अध्यक्ष बनाया गया प्रदेश का, उसके पीछे एकमात्र कारण है कि मैं भाजपा का एक जिम्मेदार कार्यकर्ता था, साधारण कार्यकर्ता था और पार्टी नेतृत्व ने मुझे अवसर दिया और इस अवसर देने के बाद भाजपा के सभी, चाहे नेतृत्व करता हूं और चाहे बूथ पर काम करने वाले मेरे सामान्य कार्यकर्ता हूं, सबने मिलकर के भाजपा को मजबूत बनाने के लिए चौदह वर्ष से जो यूपी में वनवास है इसको खत्म करने के लिए, भाजपा का कमल खिलाने के लिए दिन रात मेहनत की है। मैं अपने एक एक कार्यकर्ता को भी बधाई भी देता हूं, उनका अभिनंदन भी करता हूं कि उन्होंने पार्टी को खड़ा करने के लिए जितना परिश्रम किया है उसी के परिणाम स्वरूप आज भाजपा विजय की ओर बढ़ रही है। और इसलिए श्रेय माननीय नरेंद्र मोदी जी को है, श्रेय माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी को है, श्रेय उत्तर प्रदेश के एक एक कार्यकर्ता को है और श्रेय उत्तर प्रदेश के भाग्य विधाता मतदाताओं को।
पर सर, आप बहुत मुझे डिप्लोमेटिकली पॉलिटिकली करेक्ट जवाब दे रहे हैं। कहीं ना कहीं मन ही मन लड्डू तो फूट रहे होंगे कि अगर ऐसे आंकड़े आ गए और एग्जिट पोल ने दिखाया कि नॉन यादव ओबीसी जुड़े हैं, पोल भी कह रहे हैं कि आपके नाम का भी उसमें हिस्सा हो, तो मनी मन लड्डू तो फूट रहे होंगे कि हो सकता है कि जब कल पार्लियामेंट्री बोर्ड की मीटिंग हो तो तय हो कि आप ही सीएम हो।
आपको एक बात और मैं साथ में जोड़ दूं, जो आप नान यादव की बात करते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में हमें यादवों का भी मत मिला है, भारतीय जनता पार्टी को मिला है, इसलिए यादव हमसे अलग नहीं है। कोई बसपा का कहे कि जाटो उनके साथ है, वो गलत फहमी में है, जाटों का भी मत भारतीय जनता, हम जाति की बात नहीं करते, लेकिन जाति की बात चूंकि आप इस विषय को निकाल रहे हैं इसलिए मैं बता रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी को सर्व समाज का वोट मिला है, भारतीय जनता पार्टी सर्व समाज की पार्टी है और भारतीय जनता पार्टी के साथ सर्व समाज मजबूती से खड़ा है और आगे भी ये खड़ा रहे, इसका प्रयास करेंगे।
ऐसा, ऐसा नहीं है। मैं आपको बता दूं कि एग्जिट पोल का, देखिए मेरे सारे सवाल मेरे सारे सवाल एग्जिट पोल पे आधारित हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि एग्जिट पोल के जो आंकड़े आपको अच्छे लगते हैं उनको आप माने और जो नहीं अच्छे लगते उनको आप खारिज कर दें। एग्जिट पोल का डेटा दिखाता है कि जो यादव सैंपल था उसमें केवल सात फीसदी लोगों ने कहा कि वो बीजेपी को वोट दे रहे हैं, अस्सी फीसदी ने सपा और कांग्रेस कहा, बसपा दो फीसदी ने कहा, केवल सात फीसदी यादवों ने कहा। अगर आपकी जीत होती है तो जो कुल मिला के ओबीसी वोट है उसका अट्ठावन फीसदी बीजेपी को मिलना ये सबसे बड़ी वजह होगी। जातव वोट नहीं टूटा है मायावती का, गैर जातव जो दलित वोट है वो करीब एक तिहाई टूटा है और वो भी आपकी तरफ आया है। कहने में आप चाहें तो कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन आंकड़े कुछ और तस्वीर पेश कर रहे हैं। इस बीच मैं आपको अखिलेश यादव का वो बयान सुनाता हूं जिसमें वो कह रहे हैं कि अगर किसी भी पार्टी को बहुमत ना मिले तो हो सकता है कि वो बुआ जी के साथ मिलकर सरकार चलाए। आइए सुनते हैं उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री अखिलेश यादव। क्या इस बात की चिंता है आपको मौर्य साहब कि बीएसपी भी जुड़ जाए सपा और कांग्रेस के साथ, एक बिहार स्टाइल का गठबंधन बन जाए जो आपके मंसूबों को कामयाब होने से रोक दे?
देखिए, मुझे कोई चिंता नहीं है, मुझे तो खुशी इस बात की है कि सही बात को अखिलेश यादव जी ने मतगणना से पहले स्वीकार किया, अपनी पराजय स्वीकार किया। इस बात के लिए उनको बधाई देता हूं कि उन्होंने सच को स्वीकार करने का साहस तो दिखाया। दूसरा, मैं ये भी कहना चाहता हूं कि अगर वो बुआ जी को कह रहे बहुत रिस्पेक्ट करते, इज्जत करते हैं, तो जरा स्टेट गेस्ट हाउस कांड उन्नीस सौ पंचानवे का याद करके उसमें कौन कौन दोषी थे, उनकी पार्टी में कौन कौन बने, उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे कि नहीं करेंगे, यह भी वो बता दे। और उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी ना सपा की चिंता है, ना बसपा की चिंता है, ना किसी अन्य दल की चिंता है। भाजपा अपने सहयोगियों के साथ प्रचंड बहुमत प्राप्त करेगी और सरकार बनाएगी। हमें कोई चिंता नहीं है, हम निश्चिंत हैं अपने कार्यकर्ताओं के परिश्रम और जनता के आशीर्वाद पर।
Keshav Prasad Maurya विश्व हिंदू परिषद से आते हैं, लंबा काम इन्होंने राम मंदिर के निर्माण को लेकर भी किया है। ऐसे में क्या 11 मार्च के बाद राम मंदिर का निर्माण एक बार फिर से बीजेपी की प्राथमिकता होगी? यह सवाल मैं पूछूंगा Keshav Prasad Maurya से एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए Aaj Tak. आप देख रहे हैं खास मुलाकात। बीजेपी के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष Keshav Prasad Maurya इस वक्त हमारे साथ लाइव मौजूद हैं। मौर्य साहब, अगर हम जातीय समीकरण को देखते हैं, एग्जिट पोल के जरिए जो तस्वीर उभर के आती है वो ये दिखाती है कि न केवल शहरी इलाकों में जहां पे बीजेपी को करीब सैंतीस फीसदी वोट मिला है, बल्कि ग्रामीण इलाकों में भी बीजेपी सपा और कांग्रेस से आगे है। यानी कि शहरों की पार्टी या फिर व्यापारियों की पार्टी जो बीजेपी को कहा जाता था, अब वैसा नहीं। अब आप लोगों ने ग्रामीण इलाके में भी बीजेपी को पहुंचाया और वहां पे भी आप बाकी पार्टियों से कम से कम आठ फीसदी आगे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के बारे में मैंने इस कहा था आपसे, शुरू में भ्रम फैलाया जाता था कि यह बाजार वाली पार्टी है, यह व्यापारियों की पार्टी है, ये अगड़ों की पार्टी है, ये गांव से इसका लेना देना नहीं, गरीब से लेना देना नहीं है। लेकिन आज यह भ्रम सबका टूट गया है और आज नहीं टूटा, ये 2014 में उत्तर प्रदेश की जनता ने तोड़ देने का काम किया, 2017 में 2014 दोहरा करके इनका भ्रम इसलिए तोड़ने की जरूरत थी क्योंकि इन लोगों को ऐसा लग रहा था कि जाति के आधार पर, परिवार के आधार पर, भ्रष्टाचार के आधार पर, गुंडों के आधार पर, अपराधियों के आधार पर सत्ता पर कब्जा किया जा सकता है। सपा और बसपा दोनों से उत्तर प्रदेश की जनता निराश हो गई। कांग्रेस का यूपी में कोई वजूद नहीं है।
मौर्य साहब, मौर्य
भारतीय जनता पार्टी के साथ लोग खड़े होकर के भरोसा रख रहे हैं।
मौर्य साहब, आप विश्व हिंदू परिषद से आते हैं। हाल के राजनीतिक इतिहास में यह पहली बार होगा कि कोई वीएचपी से निकलकर उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य में स्टेट यूनिट का चीफ बना। आ, राम मंदिर के निर्माण में आपने काफी काम किया है जमीन पर उत्तर प्रदेश में। क्या आपको लगता है कि बीजेपी की अगली अगर सरकार बनती है, उसका मुखिया जो भी हो, क्या राम मंदिर का निर्माण अयोध्या में हो, कोर्ट में जो हो रहा है उसके परे, क्या वो एक प्राथमिकता रहेगी बीजेपी की सरकार के लिए?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने सदैव से श्री राम लला की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर के निर्माण के पक्ष में अपना मत व्यक्त किया है और हमने जो लोक कल्याण संकल्प पत्र देने का काम किया उसमें भी हमने कहा है कि हम संवैधानिक सीमा में जो भी आवश्यक सहयोग होगा वो करने का काम करेंगे। मामला सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष विचाराधीन है और जो मामला सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष विचाराधीन है, जब तक उसका निर्णय नहीं होगा तब तक कोई मंदिर निर्माण का कार्य प्रारंभ नहीं हो सकता। लेकिन एक राम भक्त के नाते मैं भी चाहता हूं कि सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय जल्द आए और निर्माण का, मंदिर निर्माण का कार्य शीघ्रता से जिससे शुरू हो सके। लेकिन अभी हमने जो लोक कल्याण संकल्प पत्र के माध्यम से कहा है, हम उसी पर स्टैंड कर रहे हैं।
अच्छा, हम जब चुनाव कवर कर रहे थे तो हमने बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह की कई रैलियां सुनी। बार बार वो कह रहे थे कि 12 तारीख से जितने भी बूचड़ खाने हैं उत्तर प्रदेश को, उनको बंद कर दिया जाएगा। अब कई लाखों लोगों की नौकरियां उस पर टिकी हैं, जिंदगी उस पर टिकी है, कई परिवारों का आ, जितना भी पैसा है वो बूचड़ खाने के ही काम से आता है।
देखिए,
क्या वाकई में अगर चुनाव बनती है तो बूचड़ खानों को बंद करने का इरादा है या केवल वो चुनावी जुमला था?
अगर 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 ये आपको मैं दोहरा रहा हूं कि जो लोक कल्याण संकल्प पत्र है हमारा, उसमें कही गई एक एक बात को भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने पे पूरा किया जाएगा। उत्तर प्रदेश के अंदर बूचड़ खाने के माध्यम से अगर एक लाख लोगों को रोजगार मिल रहा है तो भारतीय जनता पार्टी ने जो प्रस्ताव रखा है कि हम उत्तर प्रदेश के अंदर दुग्ध क्रांति लाने का काम करेंगे, एक लाख का रोजगार जाएगा आपको लगता है तो हम दस लाख लोगों के घर में दुधारू गाय और भैंस पहुंचा करके और उनके यहां पर दूध के आधार पर व्यवसाय उपलब्ध करा करके उनको रोजगार देने का काम करेंगे। भारतीय जनता पार्टी ये नहीं चाहती कि दुधारू गाय और भैंस का खून यूपी की धरती पर बहे, वहां दूध और दही की नदियां बहें, ये हम चाहते हैं। इसलिए कत्लखानों को निश्चित तौर से बंद करने का काम करेंगे।
उत्तर प्रदेश में किसानों के कर्ज माफी का जो वादा है उसे निश्चित तौर से पूरा करने का काम करेंगे। महिलाओं की सुरक्षा के लिए तीन महिला बटालियन और एंटी रोमियो दल निश्चित तौर से बनाने का काम करेंगे। भर्तियों में जो भ्रष्टाचार है, उस भ्रष्टाचार के कारण उत्तर प्रदेश का युवा निराश है और उसकी निराशा दूर करने के लिए हम लोगों ने कहा है तृतीय श्रेणी और चौथी श्रेणी की भर्तियों से इंटरव्यू को खत्म करने का काम करेंगे। यह वादा भी हम पूरा करने का भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा करेंगे।
अच्छा, एक चीज एक चीज बताइए मौर्य साहब, खत्म करने से
जो भी हमने लोक कल्याण संकल्प पत्र के माध्यम से कहा उसे पूरा करेंगे।
खत्म करने से पहले मौर्य साहब मुझे यह बताइए कि जहां एक तरफ बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व यह मानता है कि आपको अध्यक्ष बनाने से पार्टी को फायदा हुआ, गैर यादव ओबीसी वोट एकजुट हुआ पार्टी के पक्ष में, वहीं आप ही के पार्टी के भीतर और आपके पार्टी के बाहर कई लोग ऐसे हैं जो मानते हैं कि आपको कद से ज्यादा, हैसियत से ज्यादा कद दिया गया, चीफ मिनिस्टर की बातचीत करना गलत है, आप तो प्रेसिडेंट के योग्य भी नहीं है। उनका कहना है कि आप एक राजनीतिक लाइटवेट है। आपके विरोधियों का मानना है कि एक दफा एमएलए रहे हैं, पहली बार एमपी बने हैं और इतना जल्दी इतने बड़े पद पे विराजमान करना आपको ठीक नहीं है कि आप मतलब जिस तरह की हैसियत, जिस तरह का राजनीतिक कद कुछ बड़े नेताओं का है जिनका नाम मैं नहीं लूंगा, उनका कहना है उनके सामने आप लाइटवेट हैं। कैसे जवाब देते हैं अपने विरोधियों को?
देखिए, मैं अपने उनको विरोधी नहीं मानता हूं, कौन है आप चूंकि नाम लेंगे नहीं, लेकिन जो भी हैं सब मेरे वरिष्ठ हैं। यह सच है कि मैं बहुत छोटा कार्यकर्ता हूं, मेरे अनुभव थोड़ा बहुत सारे सीनियर लोगों की तुलना में कम है, लेकिन मैं जिस बात के लिए आप मुझसे चर्चा कर रहे हैं मैं उस दावेदारी में नहीं हूं। मैं तो माननीय अपने नेतृत्व के आदेश का पालन अध्यक्ष के नाते कर रहा हूं कि यूपी में भाजपा का कमल खिले, वो खिलने जा रहा है और बाकी का निर्णय तो हमारा केंद्रीय संसदीय बोर्ड और विधायक दल करेगा। उसका जो भी निर्णय होगा उत्तर प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष के नाते उसको पूरा करवाना और यूपी में भाजपा की सरकार बने तो उस सरकार के माध्यम से जन कल्याण के लिए काम करना, यह भारतीय जनता पार्टी की प्राथमिकता होगी।
जी, स्विंग वाली पिच पे एक अच्छे बैट्समैन की तरह जितनी भी आउट स्टंप के बाहर गेंद है उन सबको आज छोड़ रहे हैं आप। यहीं पे हम इस इंटरव्यू को खत्म करते हैं। Keshav Prasad Maurya, आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बीजेपी के उत्तर प्रदेश के मुखिया, जिनके बारे में आने वाले दिनों में हम काफी सुनने वाले हैं। फिलहाल वक्त हो चला है Aaj Tak में एक ब्रेक का। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, आप देखते रहिए Aaj Tak.